लड़की से पूछा गया सवाल, पाँच से छः इंच का ऐसा क्या है अगर ना मिले तो लड़कियां उंगली से काम चला लेती है। दोस्तों देखते हैं कि कितने लोग इस सवाल का सही जवाब देते हैं और कितने लोग इस सवाल का गलत जवाब देते हैं। इस सवाल का सही जवाब होगा टूथब्रश, टूथब्रश। दोस्तों आइए हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ले जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके पहले अगर आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो हमारा next question most important question है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिरंगा झंडा का निर्माण किसने किया था? तिरंगा झंडा का निर्माण किसने किया था? राइट आंसर होगा पिंगली वेंकैया ने। तिरंगा झंडा का निर्माण किसने किया था? पिंगली वेंकैया ने किया था। लड़कियां अपनी मर्जी से कपड़े कब उतारती है? दोस्तों क्या आप इस सवाल का सही जवाब बता पाएंगे? और एक बात, गलत सोचने वाले इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। तो आइए हम आपको इस सवाल का सही जवाब बताते हैं। इस सवाल का सही जवाब है नहाते वक्त। तो दोस्तों आइए हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ले चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो आइए आपको हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ले जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई और एफ में क्या अंतर है? जरा सोचिए कि ई और एफ में क्या अंतर हो सकता है। तो आइए हम आपको बताते हैं इस सवाल का सही जवाब। इस सवाल का सही जवाब है ई स्वर है और एफ व्यंजन है। ई जो है स्वर है और एफ जो है व्यंजन है। वह क्या है जो आधा जाता है तो दर्द होता है और पूरा जाता है तो मज़ा आता है? दोस्तों क्या आप इस सवाल का सही जवाब बता पाएंगे? तो कमेंट में एक बार ज़रूर लिखिएगा। तो आइए हम आपको इस सवाल का सही जवाब बताते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। इस सवाल का सही जवाब होगा चूड़ी पहनना, चूड़ी पहनना। तो दोस्तों आइए हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ले चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अब हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ले जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस इंसान का कोई टिकट नहीं लगता है? किस इंसान का कोई टिकट नहीं लगता है? इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा नवजात शिशु। नवजात शिशु का कोई टिकट नहीं लगता है। अगर आपने सारे कपड़े उतार दिए तो क्या होगा? दोस्तों आज मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, डायरेक्ट मैं जवाब बताऊंगा। राइट आंसर होगा तार खाली हो जाएगा। जिस तार पर आपने कपड़े सूखने के लिए डाले होंगे वह तार खाली हो जाएगा। तो आइए हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ले चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखते हैं कि कितने लोग इस सवाल का सही जवाब दे पाते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वह कौन सा पक्षी है जो पीछे की ओर उड़ सकता है? वह कौन सा पक्षी है जो पीछे की ओर उड़ सकता है? राइट आंसर है हमिंग पक्षी। हमिंग पक्षी एक ऐसा पक्षी है जो पीछे की ओर उड़ सकता है। एक बार संभोग करने पर कितने ग्राम वीर्य बाहर आते हैं? दोस्तों, क्या आप इसके बारे में कभी सोचा कि कितने ग्राम वीर्य बाहर आते हैं? तो आइए हम आपको इस सवाल का सही जवाब बताने वाला हूं। इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा 10 से 15 ग्राम तक। 10 से 15 ग्राम तक। आइए हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ले चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, देखते हैं कितने लोग जवाब दे पाता है। कौन सी मुर्गी हरे रंग का अंडे देती है? कौन सी मुर्गी हरे रंग का अंडे देती है? तो आइए इस सवाल का सही जवाब जानते हैं। इस सवाल का सही जवाब है नेडी मुर्गी। नेडी मुर्गी ने हरे रंग का अंडे देती है। पुरुषों में कितने साल के बाद वीर्य बनना शुरू होता है? दोस्तों, क्या आपने इसके बारे में कभी सोचा है कि पुरुषों में कितने साल के बाद वीर्य बनना शुरू होता है? तो आइए हम आपको इस सवाल का सही जवाब बताने वाला हूं। इस सवाल का सही जवाब होगा 12 से 14 साल से। 12 से लेकर 14 साल के बीच में वीर्य बनना शुरू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप 10 रुपये में ऐसा क्या खरीदोगे कि पूरा कमरा भर जाएगा? क्या आप बता पाएंगे इस सवाल का सही जवाब? आइए हम आपको बताते हैं इस सवाल का सही जवाब। राइट आंसर है अगरबत्ती। आप 10 रुपये में ऐसा क्या खरीदेंगे कि पूरा कमरा भर जाएगा? राइट आंसर है अगरबत्ती। एक बार हस्त मैथुन करने पर कितना ग्राम वीर्य बाहर आते हैं? दोस्तों, क्या आप कभी इसके बारे में सोचे हैं कि एक बार हस्त मैथुन करने पर कितना ग्राम वीर्य बाहर आ जाते हैं? तो आइए हम आपको बताते हैं इस सवाल का सही जवाब। राइट आंसर है 10 से 15 ग्राम तक। एक बार हस्त मैथुन करने पर 10 से 15 ग्राम तक वीर्य बाहर आ जाते हैं। तो दोस्तों, आइए हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ले चलते हैं। ऐसी कौन सी चीज़ है जो पानी में गीला नहीं होती है? ऐसी कौन सी चीज़ है जो पानी में गीला नहीं होती है? राइट आंसर होगा परछाई। परछाई जो है पानी में गीला नहीं होता है। ऐसी कौन सी सिचुएशन है जहां लड़का 10 मिनट में थक जाता है और लड़की कहती है अभी तो शुरू हुआ है? दोस्तों, क्या आप इस सवाल का सही जवाब बता पाएंगे? तो कमेंट में एक बार ज़रूर लिखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि इसी तरह नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए हम आपको इस सवाल का सही जवाब बताते हैं। सही जवाब है शॉपिंग करना। दूसरा सवाल है, ऐसा कौन सा जीव है जिसका दिमाग उसके शरीर से बड़ा होता है? जवाब अपनी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो आइए हम आपको इस सवाल का सही जवाब बताते हैं। इस सवाल का सही जवाब है चींटी। चींटी जो है उसका दिमाग उसके शरीर से बड़ा होता है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो शेयर करना मत भूलिएगा।
महिला की सैनिटरी का आविष्कार किसने किया था? दोस्तों क्या आपको पता है कि महिला की सैनिटरी का आविष्कार किसने किया था? तो आइए हम आपको बताते हैं इस सवाल का सही जवाब। इस सवाल का सही जवाब है मैरी बीट्राइस डेविडसन केनर ने। मैरी बीट्राइस डेविडसन केनर ने किया था। तो आइए हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ले चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसी कौन सी चीज़ है जो आगे से भगवान ने बनाया और पीछे से इंसान ने? आगे से भगवान ने बनाया है और पीछे से इंसान ने। तो इस सवाल का सही जवाब है बैलगाड़ी। बैलगाड़ी जो है आगे से भगवान ने बनाया है और पीछे से इंसान ने। अगर आपकी भाभी आपके सामने कपड़े उतार रहे हैं तो आप क्या करेंगे? दोस्तों क्या आप इस सवाल का सही जवाब बता पाएंगे? तो मेरे कमेंट में बताना मत भूलिएगा, ताकि मुझे भी पता चले कि आपने इस सवाल का सही जवाब क्या लिखा है। गलत सोचने वाले इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चंस को पढ़ते ही आपके मन में गलत जवाब ढूंढने लगते हैं, लेकिन गलत नहीं है। तो आइए हम आपको इस सवाल का सही जवाब बताते हैं। इस सवाल का सही जवाब होगा मदद करूंगा तार से कपड़े उतारने में। अगर आपके सामने कपड़े उतार रहे हैं तो आप क्या करेंगे? मदद करूंगा तार से कपड़े उतारने में। तो दोस्तों आइए हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ले चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना मत भूलिएगा। देखिए हमारा सेकंड क्वेश्चन है, वह कौन सा काम है जो लोग मरने के बाद भी कर सकते हैं? दोस्तों क्या आप इस सवाल का सही जवाब बता पाएंगे? तो आइए हम आपको इस सवाल का सही जवाब बताते हैं। इस सवाल का सही जवाब है अंगदान। अंगदान। ऐसी कौन सी सिचुएशन है जहां लड़का 10 मिनट में थक जाता है और लड़की कहती है अभी तो शुरू हुआ है? दोस्तों क्या आप इस सवाल का सही जवाब बता पाएंगे? तो कमेंट में एक बार ज़रूर लिखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए, ताकि इसी तरह नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए हम आपको इस सवाल का सही जवाब बताते हैं। सही जवाब है शॉपिंग करना। दूसरा सवाल है, ऐसा कौन सा जीव है जिसका दिमाग उसके शरीर से बड़ा होता है? जवाब अपनी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो आइए हम आपको इस सवाल का सही जवाब बताते हैं। इस सवाल का सही जवाब है चींटी। चींटी जो है उसका दिमाग उसके शरीर से बड़ा होता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो शेयर करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।